बनते हैं, ऐसा तो मुझे पहले पता भी नहीं था क्योंकि मेरी मम्मी जब भी करेले बनाती थी, पता ही नहीं लगता था कि करेले कड़वे हैं, बहुत ही टेस्टी बनते थे। तो मैंने उन्हीं से सीखा उनका तरीका। इसके लिए वो करेलों को छील कर और उनके ऊपर नमक लगा कर रख देती हैं आधा से एक घंटे के लिए। फिर उसके बाद पानी में अच्छे से धो कर निचोड़ कर ऑयल में इस तरह से फ्राई करती हैं पलट पलट कर। मसाला बनाने के लिए प्याज डाले हैं मिक्सी जार में और डाला है लहसुन, खट्टा टेस्ट देने के लिए कच्चा आम और ये पीस लिया। अब ऑयल में डालेंगे जीरा और हींग और साथ में पिसा हुआ पेस्ट मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फिर उसके बाद इसमें ऐड करेंगे मसाले, जिसमें लिया है मैंने हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हरी मिर्च, सौंफ, गरम मसाला और ये जो छिलके थे ना, उनको भी मैंने इसी जैसे करेले रखे थे नमक लगाकर उसी तरह से रखा था। फिर धोने के बाद इसमें ऐड किया है, नमक डाला टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद मसाले को बहुत ही अच्छे से भून लिया और स्टफ़ कर दिया करेले के अंदर, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। थोड़ा सा ठंडा कर लें मसाले को, फिर उसके बाद करें जिससे कि हाथ भी ना जले। लग रहे हैं ना बिल्कुल टेस्टी ये करेले बहुत ही अच्छे बनते हैं, मसाला भी बाहर नहीं निकल के जाता है करेलों से। ज़रूर ट्राई करके देखें।